मानसी है, ईशा है। Good evening Rahul, Vaijanti good evening, Anant good evening. कुछ नए बच्चे भी मुझे दिखाई दे रहे हैं। चलो जी, क्या पढ़ा था हम लोगों ने? <laughs> Good evening Vikas, Shubhendu good evening. कल कुछ मुझे लिखवाना था और मुझे क्या लिखवाना था, मैं पहले एक काम करते हैं ना यार, जब तक सभी बच्चे आ जाते हैं हम थोड़ी बहुत बातें लिख लेते हैं, क्योंकि यार उन लोगों को भी लॉस नहीं होना चाहिए, ठीक है। हाँ अजीत, तो चलो स्टार्ट करें। आ, मैं फिर से बोल रहा हूँ, मैं अभी कुछ समझा नहीं रहा हूँ, जब तक बाकी बच्चे भी हमारे साथ जुड़ जाते हैं तब तक कुछ लिख लेते हैं। हाँ, सिनेरियो एनालिसिस के मैटर पे। Point number two, scenario analysis, scenario analysis, ठीक है। कुछ बातें, दो चार बातें आप भी लिख लो, अच्छा लगेगा सर। ठीक है सर, लिख लेते हैं हम, स्टार्ट तो करें, नोट्स अच्छे से बनने चाहिए। Point number one, point number one क्या, पहला डॉट दे, there is a limitation of sensitivity analysis that one factor will change at one time. एक समय पर एक ही फैक्टर चेंज होगा और बाकी फैक्टर कांस्टेंट रहेंगे। It means factors are independent. ठीक है, सिनेरियो, अ, सॉरी, सेंसिटिविटी एनालिसिस की यही एजम्पशन थी जो कि गलत है, बट इन रियलिटी या इन रियल लाइफ ऐसा लिखोगे। ठीक है सर, एक ही बात है, वैसे भी थ्योरी थोड़ी ना थी। Factors are dependent on each other या factor depends on each other. ठीक है sir. If selling price of product decreases, selling price कम होगा, then sales volume will increase. ये तो हम जानते हैं यार, सेलिंग प्राइस अगर प्रोडक्ट का कम होगा तो आप कैसे कह सकते हो कि सेल्स जो आप प्रोडक्ट बेच रहे हो, अगर सेलिंग प्राइस कम ब-, करोगे तो क्वांटिटी बढ़ेगी, डिमांड एंड सप्लाई बहुत अच्छे से प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड पड़ा हुआ है इकोनॉमिक्स में। ठीक है sir. Hence introduce law of demand, बिल्कुल सही। Hence introduce Scenario analysis. In scenario analysis, we change all factors of project simultaneously and calculate NPV in different different scenario. Sir exam में ये आएगा कि लिखने के लिए चांसेस बहुत कम है। अगर मैं कहूँ कि अभी 4 नंबर या 3 नंबर का थियोरी आता है अभी जो चल रहा है सिलेबस, बट आपको तो यार मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन डाल दिया है और एमसीक्यूज डाल दिया है, तो फिर तो और भी मुश्किल है। पर अब वो तो पेपर के पैटर्न पे, खैर मेरा काम है कि आपके स्टडी मैट में कोई ऐसा शब्द ना रहे जो मैं पढ़ाऊँ ना, चाहे वो थियोरी है चाहे वो न्यूमेरिकल है, मैं अपनी ड्यूटी पूरी करूँ। तो मेरा काम है एसएम, आपका जो न्यू स्टडी मैट है उसका एक शब्द भी ना छूटे, चाहे थियोरी चाहे न्यूमेरिकल, तो वो मैं काम करवाते हुए चल रहा हूँ। ठीक है जी, लिख लिया है सभी ने? सब चले गए क्या यार? इसलिए मैं थियोरी नहीं लिखवाता हूँ ना पढ़ाता हूँ। अच्छा ठीक है।
चलो जी, सभी ने नोट डाउन कर लिया, और नोट डाउन नहीं भी किया है तो भी कोई दिक्कत की बात नहीं, ये तो वैसे भी मैं शेयर कर लूंगा। चलो, अगर मैं कहूं क्या सिनेरियो एनालिसिस हमारा खत्म हो चुका है? हाँ। तो सर सिनेरियो एनालिसिस को तो यार बड़े सारे क्वेश्चन डाल रखे हैं आपने बुक में, वो एक्चुअल में, हाँ मुझे मैसेज थोड़ा लेट आते हैं ऐसा लगता है शायद वैजंती। हाँ मैं आपसे क्या बोल रहा हूँ कि एक्चुअल में सिनेरियो एनालिसिस कुछ है ही नहीं है। बहुत कई बार एनपीवी निकालना है और इलस्ट्रेशन दे रखा था, वो एक इलस्ट्रेशन हमने कल ही कर लिया। इसके अलावा सिनेरियो एनालिसिस के कोई क्वेश्चंस नहीं है, और जो क्वेश्चंस आपकी बुक में डले हुए हैं वो एक्चुअल में कुछ हिल, हिलियर मॉडल पढ़ाऊंगा मैं, हर्ट्स मॉडल पढ़ाऊंगा, वहां काम आएंगे वो, उसके क्वेश्चन है, अभी आपको उस तरफ देखना भी नहीं है, ठीक है। ठीक है सर। और वो क्वेश्चन सर कहाँ से उठाया आपने, वो क्वेश्चन कहाँ से उठाया, कैसा उठाया, सब कुछ आपके साथ डिस्कशन करूंगा, कुछ भी आपसे छुपाऊंगा नहीं। तो सर पहला काम हम क्या पढ़ रहे हैं, पहले एक बार थोड़ा सा ओवरव्यू तो ले ले, पता लगा आगे आगे चल रहा है, हमको पता ही नहीं कि हम क्या पढ़ रहे हैं। हम लोगों ने कैपिटल बजटिंग स्टार्ट किया था, यस। कैपिटल बजटिंग में जो पहली और दूसरी क्लास थी हमने जबरदस्त टाइम पास किया, pay back period, A R R, N P V, N P V, पता नहीं क्या क्या पढ़ा। फिर उसके बाद हम मुद्दे पर आ गए जो कि हमको CA FINAL में पढ़ना है, और उसमें CA FINAL का सबसे पहला टॉपिक उठाया हमने, inflation in capital budgeting. Sir ये रिवीजन आप लास्ट में नहीं करवा सकते, लास्ट में आप भी जल्दी में होते हो, मैं भी जल्दी में होता हूँ। इन्फ्लेशन इन कैपिटल बजटिंग में कुछ नॉमिनल डिस्काउंटिंग रेट नहीं, नॉमिनल कैश फ्लो को नॉमिनल डिस्काउंटिंग रेट से डिस्काउंटिंग करते थे और रियल कैश फ्लो को रियल डिस्काउंटिंग रेट से डिस्काउंटिंग करते थे, ठीक है सर। उसमें एक खास बात थी कि डेप्रिसिएशन पे कभी भी इन्फ्लेशन नहीं लगाना होता है, ठीक है, ये तो याद है सर। और क्या था सर उसमें विशेष बात? विशेष बात और एक थी कि यार इन्फ्लेशन का रेट अगर अलग-अलग है, सेलिंग सेल्स पे अलग इन्फ्लेशन है, वेरिएबल कॉस्ट पे अलग इन्फ्लेशन है, तो उस कंडीशन में क्या करते थे, उस कंडीशन में हम नॉमिनल डिस्काउंटिंग रेट ले लेते थे और नॉमिनल कैश फ्लो लेकर ही काम करते थे। सर इसकी समरी आप लिखवा दोगे कि कहीं? हाँ, एक बार कैपिटल बजटिंग खत्म होगा तो आप और मैं, हम लोग मिलकर एक समरी बना लेंगे कैपिटल बजटिंग की। सर इन्फ्लेशन के बाद हमने क्या पढ़ा था? इन्फ्लेशन के बाद हम आ गए थे risk in capital budgeting, risk analysis. Risk analysis में मुझे तीन चीजें पढ़ानी थी। पहला आपका स्टैटिस्टिकल अप्रोच या प्रोबेबिलिस्टिक अप्रोच, जिसमें स्टैंडर्ड डेविएशन था और एक्सपेक्टेड एनपीवी था और कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन था।
दूसरा जो मुझे करवाना था कन्वेंशनल टेक्निक्स, जिसमें रिस्क एडजस्टेड डिस्काउंटिंग रेट था और सर्टेनिटी इक्विवेलेंट अप्रोच था। वो सीए इंटर का ही था लगभग, उसमें कुछ विशेष था नहीं। तीसरा अदर टेक्निक्स पढ़ रहा है। अदर टेक्निक्स में मुझे चार चीजें पढ़ानी है। पहला सेंसिटिविटी एनालिसिस, जो ढंग से है भाई, अच्छे सारे क्वेश्चन दे रहे। दूसरा जो करवाना है सेंसिटिविटी एनालिसिस के अलावा, सर क्या पढ़ा था, सिनेरियो एनालिसिस जो है ही नहीं है, एकमात्र एग्जाम्पल था जो आपने कल कर लिया, थोड़ा बहुत मैंने यहाँ लिखवा दिया। अब तीसरा बचा है डिसीजन ट्री और चौथा बचा है सिमुलेशन। तो तीसरा नंबर लिख रहे हो डिसीजन ट्री, ठीक है, डिसीजन ट्री। इसमें मुझे बहुत सारी बातें समझानी, हालाँकि मैं अभी धीरे से बताऊँगा कि एक डिसीजन नोट होता था, प्रेजेंटेशन सर अलग अलग है, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है। सिनेरियो एनालिसिस में आ, आप जो कर रहे हो, या एक बच्चों का और भी मैसेज आया था, डिवाइड और मल्टीप्लाई, सर डिवाइड करना है फैक्टर से या मल्टीप्लाई करना है, सिनेरियो एनालिसिस में आप जुगाड़ वाले तरीके से कर सकते हो, ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आएगी। अब यार हम लोगों को वो मैं टेस्ट के समय जब होगा ना, पेपर के साथ जब टेस्ट होगा तो डिस्कस करूँगा। एक्चुअली प्रॉब्लम क्या है कि किस क्वेश्चन को हम जुगाड़ वाले तरीके से कर ले जल्दी से, और किस क्वेश्चन को हमें थोड़े बड़े तरीके से करना चाहिए, ये सब मुझे समझाना है। ऐसे भी क्वेश्चन है जो आप कैलकुलेटर में कर लोगे, पर अगर प्रेजेंटेशन से करोगे तो उन्हीं क्वेश्चंस को आप 10 मिनट लगा दोगे। तो सर किन क्वेश्चंस को कैलकुलेटर में करना है, किन क्वेश्चंस को हमें बड़े रूप में करना है, प्लीज ये भी आप बताओगे, पक्का मैं बताऊँगा। थोड़ा सा मुझे टाइम दे दीजिए, ये चैप्टर खत्म होगा ना तो हम डिस्कशन करने वाले सारी चीजें, ठीक है सर। तो डिसीजन ट्री मुझे करवाना है, दो लाइन लिखवा रहा हूँ, हालाँकि उन लाइन का कोई यूज नहीं होने वाला है, ठीक है, लिख लो, अच्छा लगेगा, आपकी किताबों में भी वो लाइन लिखी हुई है। Decision tree is a Graphical presentation of, graphical presentation of decision problem. हाँ जी सुनो, इन सब चीज़ों का कोई मतलब नहीं, अब काम की बात, काम की बात ध्यान से समझना। तैयार हो? एक बार बोलो। अभी बहुत बड़ा काम करने वाले हैं, दो क्वेश्चन करने वाले हैं, दोनों क्वेश्चन में हाँ जी मैं आपका वेट कर रहा हूँ। क्या अब आप लोग तैयार हो? मेरी बात सुन रहे हो तो ठीक है, ओके। शुभांशु, निशिता, सब लोग तैयार हो। अब, अब शुभेंदु ठीक है, अमित, ईशा, सब लोग तैयार हो। अब, अब, अब सुनना कि यार हम डिसीजन ट्री उतना आसान नहीं है। देवेंद्र सही है, अब डिसीजन ट्री उतना आसान नहीं है। तो सर डिसीजन ट्री पे चले क्या? हाँ चलेंगे। अभी मैं प्रॉपर डिसीजन ट्री पे नहीं करवाऊंगा क्योंकि ना मुझे बताना है कि नोट्स होते हैं, कुछ नोट्स होते हैं जिसको आप डिसीजन नोट्स बोलते हैं, कुछ चांस नोट होते हैं, पर अभी मैं पूरी तरह से डिसीजन ट्री पर नहीं आ रहा हूं। कम से कम हम एक बेस बनाएं, और बेस कहां से बनाओगे? एक क्वेश्चन हालांकि आपके स्टडी मैट का है, वो डिसीजन ट्री का क्वेश्चन नहीं है, पर प्रोबेबिलिटी यूज होता है डिसीजन ट्री में। सर डिसीजन ट्री होता क्या है वो मैं आपको धीरे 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 समझा दूंगा। सबसे पहला हमारा टारगेट है एक क्वेश्चन जो कि आपने सीए इंटर में भी पढ़ रखा है, सीए फाइनल के स्टडी मैट में भी है, वो क्वेश्चन करवाऊंगा। वो डिसीजन ट्री नहीं है पर डिसीजन ट्री जैसा है। और उसके बाद एक सीए फाइनल का क्वेश्चन लेंगे, वो भी हम एक्चुअल में प्रोबेबिलिटी का कैसे यूज करना है वो सीखने वाले हैं, ठीक है। और उसके बाद फिर हम समझेंगे कि यार आखिर डिसीजन ट्री है क्या। इट मीन्स सेंसिटिविटी में हमने पहला कुछ भी नहीं किया था, सीधा एग्जाम्पल से स्टार्ट किया था, लिखा कुछ नहीं था। वही काम यहाँ, पहले सर सारी चीजें समझ ले और उसके बाद लिखे तो मजा आ जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर 26 पे आ जाइए। क्वेश्चन नंबर, एग्जाम्पल नहीं करवा रहा हूं, क्वेश्चन नंबर 26।
जल्दी से। सर ये हमारे न्यू स्टडी मैट एएफएम के स्टडी मैट में है क्या? हाँ जी, एएफएम के स्टडी मटेरियल में है ये क्वेश्चन। और सोच समझ के बताइए, क्या ये क्वेश्चन आपको देखा देखा लगता है? सर याद नहीं आ रहा, देखा देखा है कि नहीं है, कोई बात नहीं। चलो मैं मान के चल रहा हूं सर कॉस्ट में था, नहीं कॉस्ट में तो था, आपके एफएम में भी था, सीए इंटर में एफएम में, पर यार एफएम तो हमको याद नहीं है ना सर, छोड़ो ना, हमने नहीं देखा है कुछ भी, प्लीज आप समझाइए। ठीक है, तो ये क्वेश्चन कहाँ का है? ये क्वेश्चन हमारे स्टडी मटेरियल का, एसएम का, और कौन सा वाला एसएम? एएफएम। तैयार हो? यस, पढ़ रहे क्वेश्चन को, याद रखना क्वेश्चन में थोड़ा टाइम लगाना क्योंकि बहुत सारी चीजें मैं आपसे पूछूंगा। A firm has an investment proposal, कितने रुपए की जरूरत है आज अगर हम पैसा लगाते तो हमें 80,000 चाहिए, पैसा लगेगा 80,000। The investment proposal is expected to have, और कितना ईयर लाइफ है? 2 इयर्स लाइफ है, 2 ही साल चलेगा प्रोजेक्ट, और सेल्वेज वैल्यू तो है ही नहीं है, तो ठीक है 80,000 आज लगाना है, 2 साल चलेगा। फर्स्ट ईयर में in year one point five point four probability है कि सी एफ ए टी आएगा 50,000। 80,000 आज लगाएंगे, फर्स्ट ईयर में कितना आ सकता है? सर फर्स्ट ईयर में आएगा 50,000, इस बात की प्रोबेबिलिटी है 40%, और या तो आ सकता है 60,000, इस बात की प्रोबेबिलिटी है 0.6। 50,000 भी आ सकता है, 60,000 भी आ सकता है। ठीक है, इसके बाद लिखा the probability assign to cash inflow after tax for second year. बोले अगर फर्स्ट ईयर में 50,000 आता है, फर्स्ट ईयर में पचास हजार, फिफ्टी थाउजेंड आता है, तो सेकेंड ईयर में 24 आएगा, 32 आएगा, 44 आएगा। और इस बात की प्रोबेबिलिटी ये दिया, किस क्या एनपीवी नहीं है, ये है सीएफएटी। मतलब सर बात ये हुई कि सेकेंड ईयर का कैश फ्लो फर्स्ट ईयर के कैश फ्लो पर डिपेंड कर रहा। हाँ जी, इट मींस हमें 2 ही साल का तो बिजनेस है, हम ये सोच रहे हैं यार पहले साल ज्यादा चला तो दूसरे साल भी ज्यादा चलेगा, अगर पहले साल मजा आ गया तो सेकेंड ईयर में भी खूब मजा आएगा। ठीक है सर, मतलब सर फर्स्ट सेकेंड ईयर का कैश फ्लो किस पे डिपेंड कर रहा है? फर्स्ट ईयर पे।
डिस्काउंटिंग रेट कितना लेना है? टेन परसेंट, ठीक। और पॉइंट नंबर वन बोला है, हालाँकि ये डिसीजन ट्री है ही नहीं है, पर बोला है तो काम कर लेंगे। बोले आप एक डिसीजन ट्री बनाइए, कंस्ट्रक्ट कीजिए decision tree for the proposal investment project और इसके साथ कैलकुलेट कीजिए एक्सपेक्टेड एनपी। और सुनो फैक्टर भी दिया है दस में। और sir point number two three four क्या बोला वो बाद में समझेंगे, पहले क्या बनाने की कोशिश करते हैं, डिसीजन। तैयार हो? यस सर। बताओ फर्स्ट काम क्या करने जा रहे हैं सर? पहला काम करने जा रहे हैं डिसीजन ट्री। आज कितना पैसा लग रहा है? आज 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 सर एटी थाउजेंड लग रहा है cash outflow. Sir eighty thousand negative लिख दीजिए ना, आज लग रहा है। एक साल बाद क्या हो सकता है सर? एक साल बाद दो प्रोबेबिलिटी है, दो चांसेस है। ये डिसीजन ट्री बना है, याद आ जाएगा आपको, करते थे हम लोग ऐसा। कितना कितना आ सकता है सर? फिफ्टी थाउजेंड भी आ सकता है और सिक्सटी थाउजेंड भी आ सकता है। फिफ्टी थाउजेंड भी आ सकता है और सिक्सटी थाउजेंड भी आ सकता है। फिफ्टी थाउजेंड भी आ सकता है, सिक्सटी। ये है क्या चीज सर? ये है सी एफ ए टी। कौन से ईयर में? First year. फिफ्टी थाउजेंड आने की क्या प्रोबेबिलिटी सर? फिफ्टी थाउजेंड आने की प्रोबेबिलिटी है पॉइंट फोर और सिक्सटी थाउजेंड आने की प्रोबेबिलिटी है पॉइंट सिक्स। अगर फर्स्ट ईयर में सर फिफ्टी थाउजेंड आया तो सेकेंड ईयर में तीन चांसेस, कितना कितना आ सकता है चलो देख लेते हैं। ट्वेंटी फोर भी आ सकता है, थर्टी टू भी आ सकता है, फोर्टी फोर भी आ सकता है, ट्वेंटी फोर थाउजेंड भी आ सकता है, थर्टी टू थाउजेंड भी आ सकता है और फोर्टी फोर थाउजेंड भी आ सकता है। ये डिसीजन ट्री मेरे साथ साथ बनाई है।
क्या क्या प्रोबेबिलिटी है sir? Point two, point three, point five, दो तीन पाँच, दो तीन पाँच। ये है सी एफ ए टी, कौन से ईयर का? Second year. अच्छा, यहाँ भी तीन चांसेस है सर, कितना कितना आ सकता? चालीस पचास साठ। और क्या क्या? फोर फाइव वन, ये लो, इतना बनाने का नंबर मिल जाएगा, वो पास हो जाओगे आप आसानी से। बस खत्म, कोर्स खत्म आपका। एस एफ एम यही डिसीजन ट्री है ये, सॉरी ऐसा बोलते थे सी ए इंटर में। हाँ नोट कर लिया है क्या? ये बच्चों वाला खेल है, अगले क्वेश्चन में बैंड बज जाएगी। अच्छा नहीं सर ऐसा नहीं है, कर लेंगे धीरे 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 कर लेंगे। <laughs> हाँ बिल्कुल सही चंद्रकांत, पर नहीं है, साथ दे, मेरा साथ देते रहो, बिल्कुल नहीं लगेगा। अनंत नोट कर लिया है आपने, ठीक है ठीक है, ये सभी लोगों ने नोट कर लिया है मुझे ऐसा लगता है, क्योंकि अब मैं डिस्कशन करने जा रहा हूँ। ठीक है सर, डिस्काउंटिंग रेट कितना है? डिस्काउंटिंग रेट है टेन परसेंट। सर इसको क्या बोला जाता है? इसको बोलता, बोला जाता है आउटकम्स। मैं कहूंगा कि क्या-क्या सिनारियो हो सकता है, क्या-क्या हो सकता है बताओ। सर ऐसा भी हो सकता है कि पहले साल फिफ्टी थाउजेंड आए और सेकंड ईयर में ट्वेंटी फोर थाउजेंड हो सकता है। सर ऐसा भी हो सकता है कि पहले साल सिक्सटी थाउजेंड आए और सेकंड ईयर में फिफ्टी थाउजेंड आए। बड़े सारे सिनारियो बन सकते हैं।
बड़े सारे सिनारियो बन सकते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, कितने सिनारियो बनाया जा सकता है इस क्वेश्चन को देखकर, कितनी पॉसिबिलिटी है? नंबर में बोलो, वन की टू की फाइव की फोर, कितनी पॉसिबिलिटी है? अगर मैं कहता हूं सिनारियो की बात करूं, क्या क्या हो सकता है, टोटल मिलाकर कितनी पॉसिबिलिटी बन सकती है? पॉसिबिलिटी का मतलब मैं क्या बोल रहा हूं, कॉम्बिनेशन कि सर पहले साल फिफ्टी, दूसरे साल फोर्टी फोर, ये भी हो सकता है। दीपक का आंसर आया सिक्स, कितनी पॉसिबिलिटी है? चंद्रकांत का है सिक्स, शुभांशु का भी सिक्स है, मानसी का भी सिक्स है। सिंपल सी बात है सर, सिक्स पॉसिबिलिटी है, सिक्स आउटकम हो सकते हैं, सिक्स आउटकम्स। ये हो गया एक दो तीन, एक दो तीन, छह आउटकम हो सकते हैं। बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही। पहला क्वेश्चन सुनोगे ध्यान से, पहला क्वेश्चन, सबसे अच्छा, सबसे अच्छा आउटकम क्या हो सकता है? सबसे अच्छा सर, सबसे अच्छा हो सकता, पूछने जा रहा हूं, सबसे अच्छा हो सकता है कि फर्स्ट ईयर में आए सिक्सटी थाउजेंड और सेकेंड ईयर में भी आए सिक्सटी थाउजेंड। एग्री? हाँ सर, फर्स्ट ईयर में आए सिक्सटी, सबसे अच्छे आउटकम की मैं बात कर रहा हूं, बेस्ट सर, बेस्ट आउटकम है कि फर्स्ट ईयर में आए सिक्सटी थाउजेंड और सेकेंड ईयर में भी आए सिक्सटी थाउजेंड। तो सभी का आंसर सही है। अब मेरा क्वेश्चन क्या है सुनो, मेरा क्वेश्चन है अगर मैं कहता हूं बेस्ट आउटकम रियलाइज हो जाता, एक्चुअल में बेस्ट आउटकम रियलाइज हो जाता, तो बताओ एनपीवी क्या आएगा? बेस्ट आउटकम, डिस्काउंटिंग रेट कितना है सर? डिस्काउंटिंग रेट है टेन परसेंट, डिस्काउंटिंग रेट है टेन परसेंट। मैं कहता हूं कि चलो यार best outcome, best outcome, Deepak का कहना सर वर्स्ट आउटकम भी हम बता सकते हैं, हाँ पक्का बिल्कुल सही बोल रहे हो, पर मेरा कहना बेस्ट आउटकम है सिक्सटी, पहले साल सिक्सटी थाउजेंड, दूसरे साल सिक्सटी थाउजेंड। चलो एनपीवी बताओ क्या बेस्ट आउटकम की सिचुएशन में, बेस्ट कैलकुलेटर से हो सकता है एनपीवी कुछ है नहीं है सर, कैसे निकालोगे? फैक्टर दिया है कि तो फैक्टर यूज कर लेना, फैक्टर दिया है nine zero nine eight two six, तो sir sixty thousand into point nine zero nine, probability से मल्टीप्लाई मत कर देना, प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई मत कर देना, सीधा मैं कहता हूं आप प्रोबेबिलिटी को एक मिनट के लिए भूल जाओ ना यार। आंसर आ गया है two four one three two, best outcome. अगर मैं बेस्ट पे चलूं तो आंसर लिखना नहीं है आप लोगों को, लिखना नहीं है, बस मैं खुद ही लिख रहा हूं टू फोर वन थ्री टू। ये क्या है? ये एनपीवी है सर, बेस्ट आउटकम।
ठीक है सभी का। अब मैं सीए इंटर का थोड़ा सा पूछ रहा हूं, मुझे आंसर देना। सीए इंटर या कहीं ना कहीं पढ़ा होगा, फैक्टर्स के हिसाब से कर सकते हो और फैक्टर के हिसाब से ही होना चाहिए वैजयंती, क्योंकि फैक्टर ही दिया हुआ है क्वेश्चन में। ठीक है, ट्वेंटी फोर वन हंड्रेड भी चलेगा। अब, अब लेकिन काम की चीज है, तैयार हो? कुछ पूछने जा रहा हूं। इतना एनपीवी आ सकता है तो इतना एनपीवी आने की प्रोबेबिलिटी क्या है, क्या चांसेस है कि इतना एनपीवी आएगा? सोच समझ के जवाब देना। सर इतना एनपीवी आ सकता है, बिल्कुल, तो इतना एनपीवी ट्वेंटी फोर वन हंड्रेड भी लिख लेता हूं, ट्वेंटी फोर वन हंड्रेड, तो ये एनपीवी आने की क्या प्रोबेबिलिटी है? एक आंसर आ रहा पॉइंट सिक्स, पॉइंट सिक्स तो ये है यार, ये एनपीवी आने की क्या प्रोबेबिलिटी है? आंसर आ रहा है point zero six, point zero six question mark क्यों है? हाँ, point six into point one, point zero six. किसी को कोई शक है पॉइंट जीरो सिक्स में, जीरो पॉइंट जीरो सिक्स में? तो प्रोबेबिलिटी को मल्टीप्लाई कर देते कि हाँ जी, और क्यों करते वो आपको अच्छे से पता है। अगर आप कहोगे तो मैं इसको एक्सप्लेन कर दूंगा, पर मुझे नहीं लगता कि आपको जरूरत पड़ेगी। हाँ सभी का सही है, मतलब मुझे एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं। ठीक, वाह, सब समझदार बच्चे। सर छोड़ो, हम समझदार हैं, गुड। तो पॉइंट जीरो सिक्स, ठीक है। तो अब क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, अब वापस आ जाते हैं कि क्वेश्चन पे। यस सर, वापस आ रहा हूं मैं क्वेश्चन पे। पहले तो बोल रहा है एक्सपेक्टेड एनपीवी निकाल लिए, ठीक है, एक्सपेक्टेड एनपीवी हम निकाल सकते हैं, लेकिन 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 जब हम क्वेश्चन आगे पढ़ रहे हैं तो पॉइंट नंबर टू में क्या लिखा है, what NPV will the project yield, बताओ कितना एनपीवी आएगा if worst outcome is realised, और बताओ इस एनपीवी आने की क्या प्रोबेबिलिटी है। ठीक है, और फिर पूछ रहा बताइए कि बेस्ट आउटकम बताइए क्या होगा और उस एनपीवी आने की क्या प्रोबेबिलिटी है, और फिर पूछ रहा प्रोजेक्ट को एक्सेप्ट किया जाए कि नहीं। इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व किया जाए?
तो अभी मैं किसको फॉलो कर रहा हूं, अभी मैं फॉलो कर रहा हूं, अभी जरूरत है, क्यों? क्योंकि आईसीएआई ने इस पर शॉर्टकट नहीं मारा है। हाँ, वर्स्ट आउटकम की प्रोबेबिलिटी सर हम बता सकते हैं और दीपक का आंसर भी आ गया, पर अभी मैं प्रॉपर क्वेश्चन कर रहा हूं क्योंकि मुझे जरूरत है थोड़े डिटेल में समझाने की। अब मैं आपसे क्या कह रहा हूं, एक काम करते हैं, अब सुनना मेरी बात यार, सुनो सुनो मेरी बात। बेस्ट आउटकम का और वर्स्ट आउटकम का मुझे एनपीवी ऐसे भी निकालना है, है ना। एक ये तरीका है, आईसीएआई के जैसे कर रहा हूं कि टोटल मिलाकर एक दो तीन चार पांच छह एनपीवी निकाल लेते हैं, और सर जो छह एनपीवी निकलेगा उसको हम प्रोबेबिलिटी, जॉइंट प्रोबेबिलिटी, प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई कर देंगे, और प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करने पे जो आएगा उसका नाम एक्सपेक्टेड एनपीवी कहलाएगा। एग्री हो इस बात से? तो शॉर्टकट भी तो है। हाँ, शॉर्टकट के लिए रुक जाओ ना अभी, मैं आपसे क्या बोल रहा हूँ, काश आपको मेरी बात समझ में आ जाए। सर कैसे किया जा सकता है? अभी जैसे इंस्टीट्यूट ने किया वैसे मैं प्रेजेंट कर रहा हूं, ठीक है, क्योंकि इसके बड़े क्वेश्चन आते हैं और इसके सेंसिटिविटी आने के चांसेस है और डिसीजन ट्री आने के चांसेस है। सेंसिटिविटी में इंस्टीट्यूट ने खुद ने शॉर्टकट मारा है तो चल जाएगा, इसको थोड़े से अच्छे से कर लेते, शॉर्टकट भी डिस्कस करेंगे वो बाद में। मानसी का कहना सर फिर से एक बार बताओगे क्या? बस मैं ये आपसे ये कह रहा हूं कि हमें एनपीवी निकालना है, एक दो तीन चार, हाँ जी सभी के लिए मैं शॉर्टकट बताऊंगा, तो काम करें। यस, डिसीजन ट्री हो गया, पहला पहला ही पॉइंट चल रहा है, कैलकुलेशन ऑफ एक्सपेक्टेड एनपीवी। एक ही टेबल में निपटाएंगे सर। यहाँ जाएगा सिनारियो सर, उसके बाद सीधा कैलकुलेशन ऑफ एनपीवी कर लेते ना यार, इतना टाइम थोड़ी ना है हमारे पास। ठीक है भाई, ठीक। और यहाँ एनपीवी आ जाएगा सर, और यहाँ जॉइंट प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई कर देंगे और यहाँ आंसर आ जाएगा।
यहाँ सिनेरियो लिख देंगे, यहाँ जाएगा NPV, PVCI minus PCO, NPV आ जाएगा। और यहाँ जाएगा जॉइंट प्रोबेबिलिटी। जॉइंट प्रोबेबिलिटी मेरे ख्याल से पता है आपको, ठीक है। और यहाँ NPV into joint probability, joint probability. Scenario 1, 50, 40, 24, 50,000 और 24,000। सर तो 50,000 into point nine zero nine plus 24,000 two point eight two six, अब मेरे पास जगह नहीं है, माइनस एटी थाउजेंड। चलो भाई मैं तो मैनेज कर लिया। मानसी का भी आंसर आ गया, सभी का आ गया। एनपीवी कितना आया? Minus one four seven two six, minus, minus bracket लगा देता हूँ, 14726। और इस बात की प्रोबेबिलिटी क्या है सर? इस बात की प्रोबेबिलिटी point four into point two, यहाँ लिख देता हूँ, एक बार लिख देता हूँ, point four into point two, point four into point two कितना आएगा? Point zero eight. Point four into point two, मैं सीधा लिख रहा हूँ भाई, पॉइंट जीरो एट, मेरे पास जगह नहीं है, पॉइंट जीरो एट, ठीक है सर। आगे चलें, इट मीन्स ये एनपीवी इंटू प्रोबेबिलिटी, तो ये एनपीवी वाला आ जाएगा। ये एनपीवी मतलब सर आप एनपीवी को मल्टीप्लाई करोगे जॉइंट प्रोबेबिलिटी से, ठीक है। Okay, second scenario sir, 50,000 into point nine zero nine plus thirty two thousand into point eight two six minus eighty thousand, answer आ जाएगा। ये भी माइनस में आ रहा है। One one seven eight point zero eight Mansi शायद इसका आंसर होगा। ये भी माइनस में होगा क्या? वन वन, एक बार सर आप ही कर लो ना calculation. One four seven two six into point zero eight, हाँ सही है। वन वन, ये माइनस में हो गया ना, वन वन सेवन एट, मैं राउंडेड ऑफ कर रहा हूँ यार, राउंडेड ऑफ कर सकते हो, ठीक है। सेकंड वाले का आंसर है माइनस, माइनस है कि प्लस है, एक बार कंफर्म करके बताओ। सेकंड वाला भी माइनस में आ रहा है कि प्लस में आ रहा है? माइनस है सर, माइनस है ये eight one one eight, eight one one eight. और इस बात की प्रोबेबिलिटी क्या है सर? इस बात की probability point four into point three, तो बोलो कितना आ गया? पॉइंट वन टू। और eight one one eight into point one two, तो सर ये आ गया माइनस में नाइन सेवेंटी फोर। मैं राउंडेड ऑफ कर रहा हूँ, ठीक है। वैजयंती सही है। आगे चल रहे हैं हम लोग। थर्ड, थर्ड का भी निकल गया बच्चों का। वाओ एक्सपर्ट है सर। ये क्या टाइम पास हो रहा? टाइम पास नहीं, सी ए, सी, CA FINAL का क्वेश्चन है, हल्के में मत लेना। पता लगा यही आ गया एग्जाम में। सीए में फाइनल में तो आया था पचास और फोर्टी फोर थाउजेंड। सर दोनों में अंतर है ना यार। Forty four thousand into point कितना, एट टू सिक्स ही तो होगा sir, minus eighty thousand, nine seventy four, ये भी माइनस में है। वाह प्रोजेक्ट छोड़ दो यार, इतना सारा माइनस कैसे आ रहा? नाइन सेवेंटी फोर माइनस नहीं सर, वो माइनस में, sorry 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 sorry. One seven nine four, one seven nine four probability Isha one seven nine four सही है। Probability sir point four into point five, Nishant का भी सही है, point four into point five sir आ गया point two, point two zero, ठीक है। One seven nine four into point two sir three fifty nine, three fifty nine. हाँ चंद्रकांत मैंने राउंडेड ऑफ कर रखा, ये पॉइंट टू जीरो सही है। पॉइंट फोर, अब पहले साल का कैश फ्लो चेंज होगा सिक्सटी और forty, sixty thousand into zero point nine zero nine plus forty thousand into point eight two six minus eighty thousand, तो पक्का पॉजिटिव है।
five, sixty thousand into point nine zero nine six, sixty thousand into point seven five eight zero fourth का सर ये आ गया seven five eight zero. Probability Shivangi, Anant सबका सही है। तो seven five eight zero point six into point four, point two four, point two four. और Prashant one eight one nine, one eight one nine. हाँ अनंत पॉइंट टू फोर बिल्कुल सही। आगे क्या है सर? आगे fifty thousand, fifty thousand into point eight two six minus eighty thousand, one five eight four zero Devendra का, one five, one five eight four zero. Thank you Shivangi, one five eight four zero. और इस बात का प्रोबेबिलिटी क्या है सर? इस बात का point five six into point five, तो ये आ गया point three zero. One five eight four zero सही है। आ, four seven five two, four seven five two, good, मजा आ रहा है। चंद्रकांत, शिवांगी सब सही चल रहे हैं, वो मानना पड़ेगा जबरदस्त स्पीड है मैसेज करने की। तो अब sixty thousand into point eight two six, point eight two six minus, ये तो निकाला भी था शायद यार हम लोग। निशिता का आंसर है ट्वेंटी फोर वन हंड्रेड, तो ट्वेंटी फोर वन हंड्रेड ही होगा, मुझे पूरी उम्मीद है। और छः point zero six, point zero six, final answer बोलोगे? One four four six, one four four six. ये जो आएगा इसी का नाम रहेगा एक्सपेक्टेड एनपी।
वन फोर फोर सिक्स या वन फोर फोर सेवन चल जाएगा, कोई इश्यू नहीं। अभी मुझे इसका टोटल करके बताओ, ये आंसर आ रहा है सिक्स टू टू फोर। निशांत का आंसर है, सभी का आंसर है सिक्स टू टू फोर। शुभेंदु सही है, सबका सही है। क्या इन प्रोबेबिलिटी का टोटल वन होगा? क्योंकि यार प्रोबेबिलिटी का टोटल तो वन होता है, तो अगर मैं इन प्रोबेबिलिटी को टोटल करूं तो क्या वन आंसर आएगा? हाँ हाँ सर आएगा ना यार, ये तो सिंपल सी बात है, प्रोबेबिलिटी का टोटल तो वन ही आएगा। तो अगर मैं कहूं कि मैंने किया कुछ नहीं है, ये मेरा एनपीवी है और ये मेरा प्रोबेबिलिटी है, और हमने पहली क्लास से हम यही पढ़ रहे हैं कि हम एनपीवी को प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करके सम कर देते हैं, जोड़ देते तो जो आता वो क्या आता है, एक्सपेक्टेड एनपीवी। ठीक है जी, हाँ जी। अब सुनो मेरी बात, क्या इसके अलावा भी कोई मेथड हो सकता था एक्सपेक्टेड एनपीवी निकालने का? सर एक तरीका ये हो सकता था कि हम फर्स्ट ईयर का एक्सपेक्टेड कैश फ्लो निकालें। हाँ, हम कैश फ्लो को डिस्काउंटिंग करें। इसके अलावा भी क्या मेथड हो सकता था? हर मेथड मेरे डिसीजन ट्री में आज की क्लास और कल की, कल तो संडे है, परसों डिसीजन ट्री पे चलेगी, तो उसमें मुझे प्रोबेबिलिटी का जबरदस्त मैं यूज करने वाला हूं। तो अब मैं आपसे बोल रहा हूं, इसके अलावा क्या तरीका हो सकता था? सर इसके अलावा तो एक ये, एक मेथड ये भी है कि हम फर्स्ट ईयर का एक्सपेक्टेड कैश फ्लो निकाल लें, हाँ, और हम सेकेंड ईयर का एक्सपेक्टेड कैश फ्लो निकाल लें और आंसर आ जाए। यस, हम इतना छः छः एनपीवी क्यों निकाल रहा है? छः छः एनपीवी मैंने इसलिए निकाला कि इस क्वेश्चन में मुझे point number two, point number three, ये दोनों पॉइंट की जरूरत है, इसलिए मैंने छह एनपीवी निकाला। और मैंने कहा चलो यार एक बार, एक बार आईसीएआई की इज्जत कर लेते हैं और हम लोग क्वेश्चन इंस्टीट्यूट के हिसाब से कर लेते हैं। वैसे हम उन्हीं के हिसाब से करते हैं।
तो अब मैं ये कह रहा हूं क्या हम ऐसा कोई शॉर्टकट लगा सकते हैं? तो यस, इट मीन्स एक और तरीका है एनपीवी निकालने का। मैं यहीं साइड में लिख लेता हूं, आप भी जहां भी आपके पास जगह है वहां लिख लीजिएगा, क्योंकि कल मुझे, कल क्या आज ही मुझे काम पड़ेगा उन सब चीजों की। हाँ सर लिखेंगे, हम लिख रहे हैं पक्का। इट मीन्स मेरा कहना है कि सीधा एक्सपेक्टेड एनपीवी कैसे निकाल, एक्सपेक्टेड एनपीवी, तो उसके लिए मैं क्या करूंगा सर, उसके लिए मैं सबसे पहले एक्सपेक्टेड कैश फ्लो निकाल लेता हूं। ठीक है सर, एक्सपेक्टेड कैश फ्लो कब का निकालना है? एक्सपेक्टेड कैश फ्लो एक तो मैं फर्स्ट ईयर का निकाल लेता हूं, फर्स्ट ईयर, और वो कैसे निकलेगा वो हमको मालूम है सर। फिफ्टी थाउजेंड आ सकता है, इस बात की प्रोबेबिलिटी है पॉइंट फोर, और सर सिक्सटी थाउजेंड भी आ सकता है, इस बात की प्रोबेबिलिटी है पॉइंट सिक्स। तो पहले साल का एक्सपेक्टेड कैश फ्लो निकल गया fifty thousand, fifty thousand into point four M plus और sixty thousand into point six M plus M R C. तो सर ये हो गया रुपीस फिफ्टी सिक्स थाउजेंड। ठीक है, पहले साल का कैश फ्लो हो गया। अब मुझे कब का कैश फ्लो निकालना, अब मुझे निकालना है सेकेंड ईयर का cash flow. Sir second year में कितना कैश फ्लो आ सकता है? सेकेंड ईयर में ट्वेंटी फोर थाउजेंड आ सकता है, इस बात की प्रोबेबिलिटी है पॉइंट जीरो एट। सर ले देकर तो वही हो गया ना यार, कर लो भाई कर लो। प्लस थर्टी टू थाउजेंड भी आ सकता है, इस बात की प्रोबेबिलिटी है point one two, plus forty four thousand भी आ सकता है, इस बात की प्रोबेबिलिटी है point two, plus forty thousand भी आ सकता है, इस बात की प्रोबेबिलिटी पॉइंट टू फोर, प्लस फिफ्टी थाउजेंड भी आ सकता है। इस बात की प्रोबेबिलिटी है point three zero plus sixty thousand भी आ सकता है और इस बात के चांस है point zero six. Second year का कैश फ्लो कोई बताएगा क्या? एटी थ्री फोर हंड्रेड है एक आंसर देवेंद्र का और विजंती का आंसर है सेवेंटी फोर सेवन हंड्रेड। मुझे प्लीज कंफर्म कीजिए सेकेंड ईयर का एक्सपेक्टेड कैश फ्लो क्या है सेकेंड ईयर का। और कोई है मैदान में जो बता दे मुझे कि सेकेंड ईयर का एक्सपेक्टेड कैश फ्लो क्या है? तो रुक जाओ, अभी हम लिख रहे हैं। गुड, क्योंकि दो लोगों का अलग-अलग आंसर मुझे दिख रहा है, अब दोनों में से कौन सही है मुझे नहीं मालूम। वैजयंती ने अपना आंसर हटा दिया तो मुझे ऐसा लग रहा है कि देवेंद्र सही होगा। हंड्रेड परसेंट देवेंद्र का आंसर एटी थ्री फोर हंड्रेड। विश्वास पर लिख रहा हूं आपके, ठीक है देवेंद्र, विश्वास पर। ठीक है सर, आप ले। ओहो हद हो गई यार, एक <laughs> फोर टू सेवन सिक्स जीरो पक्का ना यार, फोर टू सेवन सिक्स जीरो कसम से। हाँ जी सही है निशिता, अब सबका सही होगा क्योंकि इतने सारे आंसर आए। ठीक है तो विनय बिल्कुल सही है, four two seven six zero. Okay final. अब एनपीवी नहीं, पहले साल का कैश फ्लो मालूम है हमको, सेकेंड ईयर का कैश फ्लो मालूम है, इसका फैक्टर पॉइंट नाइन जीरो नाइन, इसका फैक्टर पॉइंट एट टू सिक्स, तो चलो एनपीवी हो गए फिर तो। ठीक है सर लिख लेते हैं, तो एनपीवी तो निकल ही जाएगा। एनपीवी इज इक्वल पहले साल है fifty six thousand into point nine zero nine plus four two seven six zero into point eight two six और माइनस कितना कर दोगे एटी थाउजेंड। आंसर उतना ही आना है, आंसर उतना ही आना है sixty two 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 four.
ठीक है, ठीक है सर, ये नोट कर लिया है ना? हाँ सर, नोट तो कर ही लिया होगा, ये पूरी उम्मीद है। अब और सुनो, तो सुनना जरूरी है क्या? हाँ बेटे हाँ, आप नहीं समझ रहे हो कि कल क्या होने वाला है। बात तो एक ही है। <laughs> हाँ जी, बात एक ही है, आ, पर क्योंकि ये सिर्फ दो ही आपको पाथ दिख रहे हैं, बहुत सारा आएगा तो इतनी सारी एनपीवी नहीं निकाल पाओगे, इसलिए मैं कह रहा हूँ कि नहीं है शॉर्टकट, आने वाला जो क्वेश्चन है ना उसमें मजा आएगा, इसलिए मैंने सब चीज की तैयारी करवा रहा हूँ। और एक तरीका बता रहा हूँ, मैं जानता हूँ अच्छे से कि आपको लग रहा है सर हो गया ना और क्या तरीका, लेकिन नहीं, कल क्या होने वाला वो मुझे मालूम है। ठीक है सर, और बता दो दूसरा तरीका। अब ध्यान से मेरी बात सुनो। हम एक बा-, हम क्या कह रहे हैं, हम कह रहे हैं आपसे, ठीक है सर ये ऐसा था सर, हम ये कह रहे हैं यार कि मान लो इसको अलग ले लेते हैं और इसके हिसाब से एनपीवी निकाल लेते हैं। सुनना ध्यान से, मैं कहता हूं कि इस वाले पाथ को अलग कर लेते हैं, काम आने वाला है दोस्तों इसलिए समझा रहा हूं। इस वाले टोटल पाथ को अलग कर लेते हैं और एनपीवी निकाल लेते हैं, और इसको भी अलग कर लेते हैं और एनपीवी निकाल लेते हैं। मैं बस यही कह रहा हूं कि मैं मान के चल रहा हूं कि सिर्फ ये हुआ तो और ये हुआ तो टोटल मिलाकर दो एनपीवी निकालने का सोच रहा हूं। अगर मैं सिर्फ कैलकुलेटर में करूं, कैलकुलेटर की बात करूं तो कोई शक की बात नहीं कि सर फर्स्ट ईयर में फिफ्टी थाउजेंड है, मैं इस पाथ में जा रहा हूं, पाथ नंबर वन, फर्स्ट ईयर में फिफ्टी थाउजेंड है, हाँ सर, और सेकंड ईयर में twenty four thousand into point two M plus thirty two thousand into point three M plus और forty four thousand into point five M plus M R C. और सर सेकेंड ईयर में है मान लो थर्टी सिक्स फोर हंड्रेड। ठीक है, ठीक है, ये बात कर रहा हूं मैं पाथ नंबर वन, पाथ वन से एनपीवी निकालने की कोशिश कर रहा हूं। सर ये कहां से आया थर्टी सिक्स फोर हंड्रेड कहां से आया थर्टी सिक्स? सर कुछ नहीं किया मैंने, इसको ये जो प्रोबेबिलिटी दिया ना इसी से मल्टीप्लाई कर दिया।
और अगर मैं इसको मल्टीप्लाई कर दूँ into point nine zero nine into point eight two six और इसमें से मैं माइनस कर दूँ एटी थाउजेंड, तो क्या एनपीवी आ जाएगा? हाँ सर आ जाएगा। सर पॉइंट फोर प्रोबेबिलिटीज को क्यों यूज नहीं कर रहे? करूँगा करूँगा, मैंने मना नहीं किया, अभी थोड़ा सा रुक जाते हैं। अभी मैं बोल रहा हूँ कि पॉइंट फोर को एक मिनट के लिए भूल जाइए, मैं कहता हूँ बस यही होने वाला है, चलो काम करते हैं, एनपीवी निकालते हैं। और एनपीवी आया वजंती का three one nine one six, three one three one nine one six. हे भगवान, अब बच्चों का कहना है सर ये गलत है, सर गलत आ रहा है, एक्चुअल में आंसर आ रहा है फोर फोर एट फोर। आज आपको क्या हो गया है? क्योंकि इतनी गलतियाँ तो नहीं हुई है। आज सैटरडे है सर, सैटरडे को कौन क्लास रखता है? सॉरी पर होता है, चलो कोई बात नहीं। आंसर आ रहा है फोर फोर एट फोर। नहीं मजाक कर रहा हूँ, मजाक कर रहा हूँ यार, सॉरी नहीं मजाक कर रहा हूँ यार, इतना तो चलेगा यार आपका और हमारा। ठीक है, अब आगे चलते हैं। ईशा सही है, अब चलते हैं पाथ नंबर टू। पाथ नंबर टू हो गया, मस्ती कम करो यार, हम लोगों को पढ़ना है। सर फर्स्ट ईयर में इधर चल रहा है, इधर sixty thousand into point nine zero nine और सेकेंड ईयर में sir forty thousand into point four M plus fifty thousand into point five M plus और sixty thousand into point one M plus M R C, forty seven thousand into point eight two six minus eighty thousand, one three रुक जाता हूँ देवेंद्र, रुक जाता हूँ मानसी, मैं अभी भी रुक रहा हूँ। अच्छा 13362, ये एनपीवी आ गया 13362 फाइनल। अजय, लक्ष्य, निशांत, सबका आंसर 1, अमित 13362, ठीक है, मतलब सही होगा। अब मैं आपसे कुछ पूछना चाहता हूं, बस आंसर दे देना। क्या इतना एनपीवी आ सकता है? आ सकता है सर, इतना एनपीवी आ सकता है। इस बात की प्रोबेबिलिटी कितनी है? ये वाला पाथ है सर, मतलब सर इस बात की प्रोबेबिलिटी है 0.4। क्या इतना एनपीवी आ सकता है? आ सकता है सर, ये वाला पाथ है, इस बात की प्रोबेबिलिटी कितनी है? 0.6। तो इतना भी एनपीवी आ सकता है, इतना भी एनपीवी आ सकता है, तो एक्सपेक्टेड एनपीवी निकल सकता है। और कैसे निकलेगा? सिंपल है, minus four four eight four into point four plus one double three six two into point six. Answer क्या आ रहा है एनपीवी का? सेम ही आएगा यार। सर वो तो आप तो टाइम पास कर दिए ना, आप मतलब अल्टीमेटली तो ये मल्टीप्लाई ही कर रहे हो ना। हाँ भाई, मैंने कब मना किया, बस मैं कह रहा हूं कि जब मैं कल क्वेश्चन करवाऊं, परसों क्वेश्चन करवाऊं, तो आप, आप मुझसे लड़ाई ना करो कि नहीं सर आप ऐसे कैसे कर सकते हो, ऐसे भी होता है। बस मैं ये समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है सर। आगे बढ़ेंगे किस क्वेश्चन से? हाँ आगे बढ़ रहे हैं, बढ़ रहे हैं, ठीक है, चले। यस, लास्ट वन बेस्ट है, लेकिन हर, हर चीज का कहीं ना कहीं यूज होने वाला है, इसलिए मैंने सब तरह से आपको समझाकर बता दिया कि देखो ऐसे भी होता है, ठीक है सर। अभी हम आगे चले। यस सर, क्वेश्चन खत्म कर रहे हैं हम लोग। पहला वाला हमारा काम हो चुका था। फर्स्ट में हमने क्या बोला था सर? हमने बोला था कि डिसीजन ट्री निकालना है, बनाना है और एक्सपेक्टेड एनपीवी निकालना है, वो निकाल लिया। दूसरे नंबर पे what NPV will the project yield if worst outcome, तो पॉइंट नंबर 2 लिख लीजिए उसी के नीचे, वर्स्ट Outcomes, NPV, NPV, NPV worst outcome में एनपीवी कितना आया था? वर्स्ट आउटकम में एनपीवी कितना आया था? पचास हजार, चौबीस हजार। उसके लिए तो मेन टेबल चाहिए यार, इससे थोड़ी ना होने वाला है। बताओ, अब तो मेरे पास टेबल भी नहीं है, है, है ना सर यार। वर्स्ट आउटकम ये दिख रहा है, अ, one four seven two six, one four seven two six minus one one seven eight लिखना चाहिए कि minus one four seven two eight लिखना चाहिए? माइनस, हे भगवान, अब तो फिर दिक्कत है। और दिक्कत ये है कि मुझे क्या लिखना चाहिए? वर्स्ट आउटकम की बात पूछ रहा है, वर्स्ट आउटकम की बात पूछ रहा है तो मुझे ये लिखना चाहिए कि मुझे ये लिखना चाहिए। क्वेश्चन बस इतना है, मुझे लिखना चाहिए वन फोर सेवन टू एट। हाँ, अगर वो बोलता कि यार प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करके, मतलब वो बोलेगा एक्सपेक्टेड बताओ, तो फिर मैं एक्सपेक्टेड बताइए कि यार वर्स्ट आउटकम में एक्सपेक्टेड एनपीवी कितना आएगा, तो वो मैं बता सकता हूँ। ठीक है, बात कर रहा हूँ वर्स्ट आउटकम, तो ये लिखना चाहिए वन फोर सेवन टू सिक्स। और इस बात की प्रोबेबिलिटी, इस बात की प्रोबेबिलिटी क्या थी? इस बात की प्रोबेबिलिटी पॉइंट जीरो एट, पॉइंट जीरो और एट परसेंट। हाँ, कभी-कभी वो एक्सपेक्टेड पूछ लेता, हालाँकि एक्सपेक्टेड नहीं है, पर टाइम पास करता है, हालाँकि ये सही आंसर नहीं है वन फोर सेवन टू एट, पर ये भी बता दिया करो भाई, इंटू पॉइंट जीरो एट, वही जो आपने किया है वन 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 कुछ निकाला था वो लिख देना यहाँ। कभी कभी मतलब वो सेंस ही नहीं है इस बात का, पर ठीक है आईसीएआई आंसर में इसको मल्टीप्लाई करके भी बताता, हालाँकि एनपीवी ये है मेन जो हमको चाहिए था। थर्ड, बेस्ट आउटकम।
स्टेटमेंट की जरूरत नहीं है, मेन तो यही है आपका 1472, आपको यही लिखना है। एनपीवी 24100 और इस बात की प्रोबेबिलिटी 0.06, ठीक है, और एक्सपेक्टेड भी बता दिया करो 24100 इंटू पॉइंट निकाला हुआ है आपका। क्या प्रोजेक्ट एक्सेप्ट कर लेना चाहिए? आंसर आ जाएगा yes. Since expected NPV is positive, hence project should be accepted. Question खत्म हो गया। मैं आपसे एक चीज और मांग रहा हूं इस क्वेश्चन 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 में मांगा नहीं है, पर सीए इंटर में क्वेश्चन, हाँ क्वेश्चन खत्म हो गया, लेकिन सुनो सीए इंटर में हंसाने के लिए थैंक यू, पर अभी पढ़ाई पे ध्यान देंगे। सीए इंटर में कभी-कभी पूछ लिया, सीए फाइनल में भी पूछ लिया है। सुनो के क्या पूछा है sir, what is the probability of नेगेटिव एनपीवी। नेगेटिव एनपीवी आने की क्या प्रोबेबिलिटी है बताइए। चलो जी, मैंने आपसे पूछा है what is the probability of negative NPV. Negative NPV आने की क्या प्रोबेबिलिटी है ये बता दीजिए, दैट्स इट। और आपके पास दिख रहा है, मेरा क्वेश्चन समझ में आ रहा है? नेगेटिव एनपीवी आने की क्या प्रोबेबिलिटी है? पूरे क्वेश्चन में क्या चांसेस है कि नेगेटिव एनपीवी आ जाए? एक आंसर आ रहा पॉइंट वन टू, टेबल आपके सामने है। नेगेटिव एनपीवी आने का क्या प्रोबेबिलिटी है? अधिकतर आंसर आ रहा है पॉइंट टू जीरो। मतलब करना क्या है अगर क्वेश्चन आ जाए ऐसा? कल भी शायद यही कुछ डिस्कस किया था हमने। सर यहाँ नेगेटिव है, यहाँ नेगेटिव है, दो बार नेगेटिव है, तो इन दोनों को हमको ऐड करना है और ऐड करके आंसर आ जाएगा पॉइंट टू जीरो। ठीक, हाँ जी, ऐड करना होगा। दिख रहा है यार ये सब तो पॉजिटिव एनपीवी आने की क्या प्रोबेबिलिटी, नेगेटिव एनपीवी आने की, ये तो कर लोगे आप। बस मैं आपको कह रहा हूं कि अगर ऐसा पूछेगा तो यहाँ मल्टीप्लाई वाली बात ही नहीं है यार, यहाँ तो ऐड करना पड़ेगा। मैंने पूछा नेगेटिव एनपीवी आने की क्या प्रोबेबिलिटी है, तो इन दोनों को ऐड करके बताओगे। ठीक है, हालांकि क्वेश्चन में ऐसा कुछ पूछा नहीं था, ठीक है जी, पर अगर पूछ लिया तो उसके लिए आप तैयार हो जाना। ठीक है सर, कोई बात नहीं, कर लेंगे हम लोग। चलो जी, चले आगे हम। हाँ सर, ये क्वेश्चन जो बनाया आपने, क्या ये आपके स्टडी मैट में था? यस। अब और एक क्वेश्चन बना रहा है और मुद्दे की बात है, बस डिसीजन ट्री एक बार और प्रोबेबिलिटी का खेल है। ये भी प्रॉपर डिसीजन ट्री का क्वेश्चन नहीं है। सर ये क्वेश्चन कहां से उठाकर लाए हो आप? क्या हमारे एएफएम के स्टडी मटेरियल में ये क्वेश्चन है? नहीं है। तो सर ये क्वेश्चन कहाँ किसका है? एफआरएम का है कि सीएफए का है? ये क्वेश्चन आईसीएआई का ही है। पहले जब कैपिटल बजटिंग हुआ करता था, पहले जब कैपिटल बजट, तो ये क्वेश्चन आता था, फे-, फेमस क्वेश्चन था, एक ये वाला और एक ड्रिल वाला, दो क्वेश्चन सबके फेवरेट क्वेश्चन थे, मतलब जान निकल जाती थी वो क्वेश्चन बनाने में।
मंडे को हम वो वाला क्वेश्चन बनाएँगे, पर उससे पहले ये वाला क्वेश्चन बेहतरीन क्वेश्चन है, करने में मजा आएगा। हाँ, प्रैक्टिस मैनुअल में था ये, प्रैक्टिस मैनुअल था, ओल्ड सिलेबस, ओल्ड से भी ओल्ड, ठीक है। और आईसीएआई ऐसे ही बेवकूफ, वो वाला, वो वाला प्रैक्टिस मैनुअल छोड़ना मत बेटे, वो वाला कैपिटल बजटिंग, उसका एक एक क्वेश्चन करना है हमको, क्योंकि आपके स्टडी मैट से दे दे तो बहुत अच्छी बात है। एग्जाम में क्या सर हम ये तीन मेथड, तीनों मेथड से एनपी, नहीं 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 नहीं, आप किसी से भी कर सकते हैं। क्वेश्चन ये है रोहन का कि सर यार इससे करना जरूरी है कि हम किसी और तरीके से भी कर सकते, किसी और तरीके से भी कर सकते, डिपेंड है कि रिक्वायरमेंट। अगर क्वेश्चन में सिर्फ बोलता कि यार एक्सपेक्टेड एनपीवी निकालो और डिसाइड कीजिए कि प्रोजेक्ट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, तो मैं कोई भी तरीके से कर सकता था। इस क्वेश्चन में बहुत सारी चीजें मांगा था, इसलिए मुझे मजबूरी में क्या बनाना पड़ा, मुझे मजबूरी में टेबल बनाना पड़ा। कौन सा वाला टेबल? ये वाला टेबल बना, ठीक है। चलो हिम्मत दिखाते हैं, हिम्मत। अच्छा क्वेश्चन है, डिसीजन ट्री बनाना पड़ेगा। पढ़ ले एक बार क्वेश्चन को। यस, पढ़ते हैं question. You own unused gold mine. ओहो, सोने की खदान है भाई, गोल्ड माइन, ठीक है। अभी तक आप यूज नहीं कर रहे हैं, और कितना खर्च है उसका, कॉस्ट कितना है, दैट विल कॉस्ट, और कॉस्ट कितना है, दस लाख रुपए। ओके सर, दस लाख रुपए, टेन लैक्स हमको खर्च करने पड़ेंगे। किस लिए खर्च करने पड़ेंगे? बोले हम उसको रीओपन करना चाहते हैं, गोल्ड माइन को रीओपन करना चाहते हैं। क्या निकलेगा? Gold. If you open the mine, you expect to expect to be able to extract one thousand ounce of gold. Sir ये वन थाउजेंड आउंस मतलब क्वांटिटी होता है, मतलब नहीं ऐसे कि ये आउंस का मतलब कितना पाउंड्स होता होगा, कितना ग्राम होता होगा, ज्यादा दिमाग नहीं चलाओगे। सर गोल्ड एक्सट्रैक्ट करेंगे वन थाउजेंड कितने में? एक साल में, और कितने साल तक? थ्री इयर्स तक। अभी तक कहानी ये समझ में आई है, दस लाख रुपए खर्च करना है, गोल्ड माइन रीओपन करना है, दस लाख खर्चा आएगा, और अगर रीओपन करते हैं तो वन थाउजेंड आउंस गोल्ड निकलेगा, एक्सट्रैक्ट होगा, और आने वाले कितने साल तक? तीन साल तक, वन थाउजेंड, वन थाउजेंड, वन थाउजेंड। उसके बाद जो गोल्ड डिपॉजिट था वो खत्म हो जाएगा, एग्जॉस्ट, मतलब तीन ही साल तक फायदा मिलने वाला है यार। गोल्ड प्राइस अभी कितने का चल रहा है? फाइव थाउजेंड, अभी अभी चल रहा फाइव थाउजेंड पर आउंस।
और हर साल gold price equally likely, equally, equally का मतलब sir point five, equally likely to rise और fall by rupees five hundred from its level at the start of year. Sir कहानी क्या है? कहानी है भाई गोल्ड का प्राइस, इंपॉर्टेंट बात है। अभी क्या चल रहा? फाइव थाउजेंड, एक साल बाद क्या हो सकता? फाइव हंड्रेड से ऊपर हो सकता या फाइव हंड्रेड से नीचे हो सकता। दो साल बाद क्या हो सकता सर? उससे फाइव हंड्रेड ऊपर हो सकता या उससे फाइव हंड्रेड नीचे हो सकता। सर इट मीन्स अल्टीमेटली हमको एक्सपेक्टेड कैश फ्लो निकालना है। हाँ भाई हाँ, और कुछ नहीं करना है। नॉर्मल जैसे एनपीवी निकाल रहा है वैसे एनपीवी निकालोगे, और कुछ नहीं है, बस एक्सपेक्टेड प्राइस वो बता रहा है गोल्ड का। सर खर्च भी तो होगे, हाँ प्राइस निकाल लेंगे, उसमें से पहले ना एक आउंस का हम लोग प्राइस निकाल लेंगे, उसमें से कॉस्ट माइनस कर देंगे और फिर बाद में हम क्वांटिटी से मल्टीप्लाई कर देंगे। टारगेट क्या है? टारगेट है एनपीवी निकालना, और उसके लिए हमें एक्सपेक्टेड कैश फ्लो निकालना। सर गोल्ड जो है उसको एक्सट्रैक्ट करने का कॉस्ट कितना है? फोर थाउजेंड सिक्स हंड्रेड, और डिस्काउंटिंग रेट कितना है? टेन परसेंट। अब क्या बोल रहा है? बोल रहा है कि बताइए, you open the mine now, जो गोल्ड माइन है अभी की अभी ओपन करे क्या, या फिर एक काम करते हैं एक साल रुक जाते हैं, एक साल बाद देखेंगे कि यार गोल्ड का प्राइस क्या हुआ, उसके बाद सोचेंगे ओपन करना है कि नहीं करना। इट मीन्स यहाँ आपको एनपीवी निकालना है। डिसीजन दो, दो है, अभी ओपन कर ले गोल्ड माइन को या एक साल बाद ओपन करें, बस डिसाइड ये करना। तो सेकंड पॉइंट क्या बोल रहा है वो बाद में समझेंगे। सर डिसीजन ट्री में हमें निकाल बनाना क्या, कुछ नहीं, मुझे सिर्फ गोल्ड का प्राइस बताना है कि एक साल बाद क्या हो सकता है, दो साल बाद क्या क्या हो सकता है, तीन साल बाद क्या क्या हो सकता है। उसके बाद फिर हम सोचेंगे कि कैसे करना है। अगर हम गोल्ड माइन आज ही ओपन करें तो क्या होगा, क्योंकि नया टाइप का क्वेश्चन है। हाँ ट्री भी बनाना है सर, ट्री में ही तो मजा आएगा, तभी तो हम सीखेंगे, क्योंकि मैं ये क्वेश्चन डिसीजन ट्री का नहीं है, पर इस क्वेश्चन से मैं कल के क्वेश्चंस बहुत अच्छी तरह से करवा पाऊँ। ठीक है सर, तो अभी क्या करेंगे, अभी हम मेरे साथ साथ बनाइए, पहला ट्री मेरे साथ बनाइए, दूसरा तो आप बना लोगे।
हम्म। मेरे साथ साथ पहले पहले देख लेना है ना। मैं गोल्ड प्राइस की बात, अगर हम आज ओपन करते हैं तो गोल्ड प्राइस अभी क्या चल रहा है सर? अभी चल रहा है फाइव थाउजेंड। सर क्या हो सकता है एक साल बाद? हाँ एग्जाम में भी बनाएंगे ईशा, एग्जाम में भी आपको बनाना है क्योंकि इससे क्वेश्चन इजीली समझ में आएंगे। बस अभी फाइव थाउजेंड, एक साल बाद या तो फिफ्टी फाइव हंड्रेड हो सकता है गोल्ड का प्राइस। सर अब तो आप छोड़ दीजिए, हम बना लेंगे। या तो फाइव हंड्रेड कम हो सकता, मतलब फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड हो सकता। ये कब की बात है सर? एक साल बाद। आज ओपन करोगे गोल्ड में, हाँ फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड समझ में आ गया ना, फाइव हंड्रेड ऊपर फाइव हंड्रेड नीचे। सर उसके बाद क्या होगा? फिर चले आगे सेकेंड ईयर में सर कितना हो सकता? सिक्स थाउजेंड हो सकता या फिर फाइव थाउजेंड हो सकता है या फिर क्या हो सकता है? फिर दो पॉसिबिलिटी, या तो फाइव थाउजेंड हो सकता है या तो फोर थाउजेंड हो सकता है। ये कब की बात हुई? ईयर टू। फिर आगे चले, दो पॉसिबिलिटी, यहाँ भी दो पॉसिबिलिटी, यहाँ भी बढ़ेगा कम होगा, यहाँ भी दो पॉसिबिलिटी। सर मजा आ रहा है, मजा आएगा, अभी तो कैलकुलेशन करेंगे। सर अब ईयर थ्री की बात करो तो सिक्स थाउजेंड फाइव हंड्रेड हो सकता है या तो फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड हो सकता है या तो फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड हो सकता है या तो फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड हो सकता है या तो फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड हो सकता है तो फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड हो सकता है। <laughs> कॉपी कम पड़ गई है सर, अब क्या किया जाए? और एक पैस है ना भाई, क्यों नहीं कर सकते? थोड़ा सा पीछे खींचना बस, ये लो जगह ही जगह। ठीक है सर, समझ गए हम लोग। या तो फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड हो सकता है या तो थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड।
हाँ, रोहन का कहना है सर ईयर वन में फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड कैसे आया? एक्चुअली क्वेश्चन में लिखा है, इधर गया क्वेश्चन, क्वेश्चन में लिखा है कि यार गोल्ड का प्राइस जो है ना वो अभी फाइव थाउजेंड है। Each year the price equally likely to rise भी हो सकता है या गिर भी सकता है, पाँच सौ से बढ़ भी सकता है, पाँच सौ से गिर भी सकता है। खिचड़ी पक गई है। मैंने आपसे ये कहा था, सुनो। <laughs> मैंने आपसे ये कहा था कि मेरा इंतजार करना, हाँ सर <laughs> मेरा इंतजार करना, आपने जोश में आके बनाया है क्वेश्चन, आपको पता ही नहीं कि आगे क्या जाना है। अच्छा, मुझे मालूम था कि ऐसा होने वाला है आपके साथ, इसलिए मैंने कहा था आपसे कि मेरा इंतजार करना। कोई बात नहीं सर, कोई बात नहीं, हाँ कोशिश करूंगा ऐसी कॉपी। अभी क्या करना है सुनो, अभी क्या करना है सर, अभी प्रोबेबिलिटी लिखते, इक्वली बढ़ भी सकता है कम भी हो सकता है, मतलब पॉइंट फाइव पॉइंट फाइव। ठीक है सर, तो लिखे क्या प्रोबेबिलिटी? यस, अब मैं प्रोबेबिलिटी लिखने जा रहा हूं सर। प्रोबेबिलिटी लिख सकते हैं कि आपके साथ साथ? हाँ मेरे साथ साथ लिख सकते हो probability. Point five, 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 five, that's it. हाँ एडजस्टमेंट तो नेसेसरी है यार, बात सही बोल रहे हो। खैर इस बार गलती हुई ना, एक बार गल-, गलती होगी, आगे तो नहीं होगी ना सर, आगे हम सोच समझ के, मैं जानता हूँ। अभी यार सुनो, एनपीवी निकालना है हमें, डिसाइड यही करना है कि यार गोल्ड माइन अभी ओपन करना है कि एक साल बाद ओपन करना है। तो अभी एनपीवी तो निकालना अल्टीमेटली। तो सर एनपीवी निकालना तो सबसे पहले मुझे एक्सपेक्टेड सेलिंग प्राइस चाहिए, एक्सपेक्टेड कैश फ्लो निकालना है ना, तो एक्सपेक्टेड सेलिंग प्राइस निकाल लेते हैं, उसमें से एक्सट्रैक्शन कॉस्ट माइनस कर देंगे और क्वांटिटी से बाद में मल्टीप्लाई कर देंगे। तो सवाल ये है सर कोई है, एनपीवी निकालना है। अब आप कहोगे कि सर हम ढेर सारी एनपीवी निकालोगे तो मर जाओगे करते करते यार, तीन घंटे में भी खत्म नहीं होने वाला क्वेश्चन। अब तो शॉर्टकट लगाना पड़ेगा। और शॉर्टकट कैसे लगाया जाए? अगर एनपीवी निकालने की बात करो तो कितनी पॉसिबिलिटी है, ना जाने कितनी पॉसिबिलिटी है। मैं करूँगा कैसे? मैं फर्स्ट ईयर का कैश फ्लो ले लेता हूँ, एक्सपेक्टेड प्राइस निकाल लेता हूँ, ठीक है सर, और मैं सेकेंड ईयर का एक्सपेक्टेड प्राइस निकाल लेता हूँ, मैं सीधा सीधा चल रहा हूँ, और मैं थर्ड ईयर का भी एक्सपेक्टेड प्राइस निकाल लेता हूँ, दैट्स इट, हो गया काम। फर्स्ट ईयर का ठीक है, सेकेंड ईयर का याद रखना कि जॉइंट प्रोबेबिलिटी लेना, मैं ऐसे नहीं जा रहा हूँ, ऐसे जाता तो अलग बात थी। मैं कह रहा हूँ कि इसका, इसका और इसका तीनों का मैं एक्सपेक्टेड प्राइस निकाल लेता हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले एक्सपेक्टेड प्राइस ऑफ गोल्ड निकाल रहा है, फर्स्ट ईयर का, सेकंड ईयर का, थर्ड ईयर जैसे निकला तो हमारा एनपीवी बड़ी आसानी से निकल जाएगा। ठीक है सर, तो फर्स्ट काम कर रहा है expected price of gold first year कैसे निकलेगा पता है ना यार सर, 5500 इंटू पॉइंट फाइव और 4500 इंटू पॉइंट। अच्छा सुनो ना यार, सुनो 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 ना बच्चों, मेरे पास एक जुगाड़ है। सर अब क्या जुगाड़ है? सुनो सुनो, जुगाड़ कैसा? सर जुगाड़ आया कहाँ से? हाँ 5000 सही है, पर सुनो जुगाड़ सुन लो मेरी बात यार, इसको भी पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई करना है, है ना, और इसको भी पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई करना, तो दोनों को पॉइंट, हाँ निशिता बिल्कुल सही, मैं ये कह रहा हूँ कि दोनों को प्लस कर देते और एक ही बार पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई कर देते तो क्या गुना है? कोई गुना नहीं है, मतलब 5500 प्लस 4500। सर ये जुगाड़ कहाँ से आया? आप ही की किताब में लिखा हुआ है कि मेरा कोई ओपिनियन नहीं है। 5500 प्लस 4500।
into point five, ठीक है सर, डिवाइडेड बाई टू, आंसर आपका भी कहना है सही है। तो ये फर्स्ट ईयर का गोल्ड का प्राइस कितना आ गया, फाइव थाउजेंड एक्सपेक्टेड प्राइस। सर किताब का मतलब बुक बुक बुक, ठीक ठीक है सर। ईयर टू, अब ईयर टू में जोड़ लगाते दिमाग चलाते, फिर से दिमाग चलाते, सिक्स थाउजेंड, सुनोगे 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 मैं क्या कहना रहा, six thousand into point five नहीं हो सकता। हाँ sir, six thousand into point two five हो सकता है। हाँ सर, टू फाइव कैसे आ रहा है ना सर, ये जो है छह हजार, याद करो हमने क्या किया था, point five into point five, हाँ बोलो, हाँ सर। तो यार ये फाइव थाउजेंड भी किससे मल्टीप्लाई होगा, point five into point five, और ये किससे मल्टीप्लाई होगा, five thousand, point five into point five और point five into point five. तो सर ये सब की सब पॉइंट टू फाइव से मल्टीप्लाई होगा, हाँ ना भाई, हाँ। तो सर जुगाड़ हो सकता है फिर तो, कैसे होगा, अब देखो कैसे होगा। पहले लिख लूं कि ये वाला छह हजार, पांच हजार, पांच हजार, चार हजार, six thousand six five five four, six thousand six five five four into point five square. Square समझ में आ रहा ना कि मैंने क्या किया? आ गया सर, ये भी आ गया रुपीस फाइव थाउजेंड। दीपक का कहना सर थर्ड ईयर का भी फाइव ही थाउजेंड आ रहा, आप टाइम पास कर ही क्यों रहे हो, काम आएगा दीपक। ये किसी, ये ऐसा तो कोई है नहीं है ना जिसको ये पॉइंट फाइव का स्क्वायर समझ में नहीं आया। आ गया सर, आ गया। अब कहाँ चले सर, अब चलते हैं ईयर थ्री, फिर वही काम करूंगा मैं। अब इन सबको ऐड करूंगा, six five hundred, five five hundred, five five hundred, four five hundred. खैर यार मैं कर ही क्यों रहा हूँ, आपके रहते हुए मुझे ये सब करना पड़ेगा तो फिर ये तो अच्छी बात नहीं है। आंसर चाहिए final answer, sir final answer five thousand ही है।
ठीक है, प्रॉफिट लिख सकते हो, मैं सीधा कैश इनफ्लो लिख रहा हूँ, टैक्स वैक्स का कोई चक्कर है नहीं है। चार लाख रुपए पर है ना, एनपीवी निकाल लेते हैं, चार lakh into one point one zero power one. Sir factor से भी कर सकते कि कर सकते हो, आईसीएआई ने ऐसे किया तो मैं कर रहा हूँ, आप फैक्टर से भी कर सकते हो।
चार करोड़ क्यों हो गए? क्वांटिटी। बच्चे का कहना है कि सर आपका आंसर जो चार लाख आ रहा है वो गलत आ रहा है। नहीं, चार लाख सही आ रहा है। क्वांटिटी मैंने वन लाख ले लिया था, क्वांटिटी वन लाख ले लिया था। ठीक है मोनालिसा, क्वांटिटी गलती से वन लाख ले लिया था, अब मैंने उसको वन थाउजेंड कर लिया है। ठीक है, छोटी छोटी बातें नहीं पकड़नी चाहिए। <laughs> हाँ जी, भावनाओं को समझो, आपको वन थाउजेंड ही समझना चाहिए था। आंसर चाहिए एनपीवी, एनपीवी पहला एनपीवी सर माइनस में आ गया फाइव टू सिक्स जीरो। तो बताओ बच्चों, क्या हमें गोल्ड माइन ओपन करना चाहिए अभी? तो नहीं करना चाहिए, नेगेटिव एनपीवी है, मतलब ही नहीं। हाँ जी, लेकिन सुनो सुनो सुनो, अभी डिसाइड नहीं करना, वैसे तो अभी फाइनल हो गया। सर अगर एक्सपेक्टेड प्राइस अलग अलग होता तो क्या होता? तो वो कम, अ, मंडे को आने वाला है क्वेश्चन, जो आप बोल रहे हो ना उसका आएगा, मंडे को क्वेश्चन आएगा, एक्सपेक्टेड प्राइस अलग अलग होता तो फिर क्या होता। पर अभी डिसाइड नहीं करना है। वैसे तो पक्का है कि यार गोल्ड माइन अभी तो ओपन नहीं करना चाहिए। अब उसका दूसरा है, अब दूसरा पॉइंट है, बस खत्म कर रहा है इसको। अभी पढ़ के बताओ कि अगला पॉइंट क्या बोल रहा है। डिसाइड ये बोला था उसने करने के लिए, हाँ मैं क्वेश्चन पे आ रहा हूं। क्वेश्चन ये था कि हमें अभी ओपन करना चाहिए, तो वैसे तो आंसर आ गया है कि नहीं, या फिर डिले करना चाहिए, एक साल वेट करना चाहिए और उसके बाद ओपन करना चाहिए। तो अब, अब वेट वन ईयर, तो इसको अगर आप एक साल वेट कर रहे हो तो एनपीवी क्या आएगा वो तो निकालना पड़ेगा ना यार। इट मीन्स क्या सर हमको फिर से डिसीजन ट्री बनाना पड़ेगा? हाँ जी, और मेरे ख्याल से अब आप एक्सपर्ट हो चुके हो। चलो तो क्या करें अब, अब डिले करें वन ईयर बस। तो सर आज दूसरा पॉइंट करेंगे कि आज दूसरा पॉइंट नहीं करने वाले हैं, आज पहले ही पॉइंट, इसमें भी मुझे एनपीवी निकालना है, बस उतना काम करके क्लास ओवर करेंगे हम लोग, ठीक है। डिले वन ईयर।
आ, मेरे साथ बना रहे हो कि मेरे बाद बनाओगे? समझ गए हो ना कॉपी में कितनी जगह लगेगी, गड़बड़ तो नहीं कर दोगे? मैं आपसे पूछ रहा हूँ, मुझे पहले रिप्लाई करो तो उस हिसाब से मैं बनाऊँगा क्वेश्चन, धीरे धीरे बनाऊँगा, तो मेरे साथ भी बना सकते हो। मेरे ख्याल से अब आइडिया हो गया होगा ना कि कितनी जगह लगेगी आप लोग। अच्छा, कुछ बच्चे बोल रहे सर हम बाद में बना लेंगे, कुछ बच्चे बोल रहे कि सर साथ साथ बना लेते हैं ना यार, अब तो हमको समझ में आ गया कि क्या करना है करके। ठीक है, चलो जी। हम्म, चलो अब, अब पहले एक बार देख लो, आपके ऑब्जेक्शन आएँगे मेरे डिसीजन ट्री में। सर आज की बात करो, आज प्राइस कितना है? आज प्राइस है फाइव थाउजेंड, आज प्राइस है फाइव थाउजेंड। ठीक है सर, अभी क्या करें, ये आज की बात है, टुडे। एक साल बाद क्या हो सकता है, दो कंडीशन है, क्या क्या हो सकता है सर? या तो हो सकता है फिफ्टी फाइव हंड्रेड, या तो हो सकता है फोर्टी फाइव हंड्रेड। ठीक है, अगर फोर्टी फाइव हंड्रेड हो गया तो क्या करेंगे? इतना बड़ा ले जाऊँगा तो फिर दिक्कत में हम। अगर फोर्टी फाइव हो गया तो नॉट ओपन। यार मैं क्या है, मैं यहाँ सोच रहा हूँ एक साल बाद सोचा जाएगा। जैसे ही एक साल हुआ तो मैं तभी ओपन करूँगा जब फिफ्टी फाइव हंड्रेड होगा। अगर गोल्ड का प्राइस फोर्टी फाइव हंड्रेड होगा तो मैं बर्बाद होने के लिए नहीं जा रहा हूँ, तभी तो मैं वेट कर रहा हूँ यार। सर ऐसा कहाँ लिखा है? लिखा है डिले करेंगे one year in the hope of rise in the gold price. इसलिए हम और हम आपसे यही कह रहे हैं कि यहाँ अगर फोर फाइव डबल जीरो होगा तो बात खत्म हो गई, फिर तो बंद करो, फिर तो करनी नहीं है यार। जब हम पांच हजार में तैयार नहीं हुए तो चार हजार पांच सौ में कहाँ से तैयार हो जाएगी? इट मीन्स हम तभी ओपन करेंगे जब फोर्टी फाइव हंड्रेड। ये कब की बात है सर? ये बात है ईयर वन की।
ठीक है, 5500 हो गया। चलो ओपन करें क्या? यस, ओपन कर रहा है। पैसा कहाँ लगेगा? कोई है जो पैसा बताएगा कहाँ लगने वाला? 10 लाख आज लगेगा कि फर्स्ट ईयर में लगेगा? 10 लैक्स ओपन करने के लिए, गोल्ड माइन ओपन करना है ना यार, 10 लाख तो लगेगा। तो वो 10 लाख कब लगने वाला? यहाँ लगने वाला कि यहाँ लगने वाला? जीरो पीरियड में लगेगा कि फर्स्ट ईयर में लगेगा? रोज फर्स्ट ईयर में लगेगा, बिल्कुल सही सर। यहाँ लगेगा 10 लाख। बस इस बात को याद रखना, याद रखना, खेल है, बहुत बड़ा खेल है भाई इसमें। चलो बढ़ाए, कितने से बढ़ाना? 500 अब 500, ठीक है सर, 500, सॉरी 500, 500, मतलब कितना हो सकता है? ये हो सकता है 6000 या हो सकता है सर 5000। ये कब की बात है? ईयर 2 का। देवेंद्र का आंसर भी आ गया ईयर 2 का। हाँ, 1 लाख इंटू पॉइंट नाइन, वो तो करेंगे हम दीपक, मजा आएगा, मजा आएगा करना। ठीक है सर, ईयर 2, अब पहुँच जाते ईयर 3। अभी कितना कितना हो सकता है सर? 6500 और 5500, ठीक है, और 5500 और 4500। ये बात कहाँ की हो गई? ईयर 3। अब कहाँ पहुँचेंगे सर? अब ईयर 4, जगह ही नहीं बची, कोई बात नहीं, मैनेज कर लेंगे। ईयर 4 अच्छा है कि आप पहले नहीं बना रहे हो मेरे साथ साथ, नहीं तो फिर मुझे गाली देते सर आपने बताया नहीं। अच्छा है आप बाद में नोट करने वाले, नहीं तो यहाँ गड़बड़ कर देते आप ईयर 4 में। ठीक है सर, तो 7000, ये बात कहाँ की है? ईयर 4 और सर 6000 और सर 6000 और 5000 और 6000, 5000, 5000 है ना, 5000, 4000।
<laughs> एक बच्चे का कहना कि सर सीधे लाइन बना के ऐसे घुमा सकते हो क्या? हे भगवान, मेरे साथ साथ तो नहीं बना रहा था ना कोई, बस बस हो गया, बस इससे इस इसके बाहर नहीं जाने वाला, हो गया कंप्लीट। तो सर एक बार बना ले क्या? हाँ अब बना लीजिए, बना लो बेटे, अब बना सकते हो आप, टाइम दे रहा हूं आपको बनाने के लिए। हाँ जी, चार हजार पाँच सौ। सर इधर भी आएगा कि इधर कुछ नहीं आने वाला है, क्योंकि ओपन ही नहीं करना। चार हजार छह सौ तो कॉस्ट है, तो चार हजार पाँच सौ का कोई सेंस नहीं है सर। ये पॉइंट नंबर टू में काम आने वाला है दीपक, पॉइंट नंबर टू इसी के लिए बना हुआ है एक्चुअली, ठीक। खैर अभी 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 मैं आगे बहुत ज्यादा बात नहीं करूंगा, बहुत सारी बातें। आप दीपक का कहना सर यहाँ क्या मतलब है, यहाँ क्यों ओपन कर रहे, चार हजार छह सौ लग रहा है, चार हजार पाँच सौ जब यही पता लग गया कि प्राइस हो गया चार हजार, तो इसका क्या कोई मतलब ही नहीं है। मतलब पक्का आप जो बोल रहे हो हंड्रेड परसेंट सही है, ये करेंगे पॉइंट नंबर टू, उसके लिए मैं रुका हुआ हूँ। इट मीन्स अगर इस क्वेश्चन में देखोगे तो पॉइंट नंबर टू में वही चीज पूछ रहा है जो आप बोल रहे हो। चलो जी काम करें। यस, पहले प्रोबेबिलिटी लिख दूं क्या? Point five, point five, point five, point five, point five, point five.
इधर वाले पे नहीं बनाना, यहाँ तो खत्म करो, इधर तो कुछ कर ही नहीं सकते। उसने, आप लैंग्वेज को पढ़ो ना, उसने इस 4500 के लिए क्या बोला है, इस 4500 के लिए उसने बोला है कि हम अगले साल तभी ओपन करेंगे जब इस उम्मीद से कि प्राइस बढ़ेगा। ठीक है अंश, इसलिए मैं यहाँ पे तो आगे बढ़ने का नहीं सोच रहा। सभी ने अगर इसे बना लिया है तो हम कैलकुलेशन स्टार्ट कर सकते हैं। चलो ठीक है जी, सभी लोगों का हो गया है, तो टाइम भी बहुत हो गया है। यस, हमारे पास है 10 मिनट और 10 मिनट में हम एनपीवी निकालने वाले हैं। ठीक है, अब सुनो मेरा जुगाड़ क्या है, आपका क्या जुगाड़ होगा कि सर सीधा सीधा यहाँ पहुँच जाओ। मैं सीधा यहाँ नहीं पहुँच रहा हूँ, बहुत ज्यादा दिक्कत है भाई, सुनना ध्यान से। जैसे मैंने पाथ 1 करवाया था ना, मैं यहाँ तक पहुँचना चाहता हूँ, मैं यहाँ तक पहुँचना चाहता हूँ और फिर जो भी आएगा उसको 0.5 से और इसको 0.5 से मल्टीप्लाई कर दूँगा। बात समझ रहे हो ना? मैं सर मैं अब क्या कर, मैं मान लो कि अभी ये जीरो पीरियड है, मान लो कि इसके पीछे कुछ है ही नहीं, हो सकता है, और मैं मान के चल रहा हूँ कि ये मेरे लिए फर्स्ट ईयर है, ये वाला मेरा सेकंड ईयर है, ये वाला मेरा थर्ड ईयर है। ठीक है, इस प्रोबेबिलिटी से मुझे कोई लेना देना नहीं है, किया जा सकता है क्वेश्चन, इसको भी लेकर कर सकते हो, पर मैंने कहा चलो अभी ये तो भूल जाते हैं, ये प्रोबेबिलिटी भूल जाते हैं, एक मिनट के लिए भूलने में कोई दिक्कत नहीं है। और मैं कहता हूँ चलो अभी ये वाला, ये वाला एक्सपेक्टेड प्राइस निकालते जैसे अभी निकाला था, ये वाला एक्सपेक्टेड प्राइस निकालते जैसे अभी निकाला था, और ये वाला भी एक्सपेक्टेड प्राइस निकाल लेते, तीनों एक्सपेक्टेड प्राइस निकाल लेते, स्पीड से काम हो जाएगा। कुछ बच्चे बोलते हैं सर नहीं हम इसको भी कंसीडर करेंगे, कर सकते हैं। हाँ मैं यही बोल रहा हूँ, इसको सबको मैंने पाथ 1 ले लिया और इसको पाथ 2, लेकिन मैं अभी कहता हूँ अभी रुक जाओ, मैं वैसे भी करूँगा पर मैं सिर्फ यहाँ तक पहुँच रहा हूँ। ठीक है, काम करें। बहुत सारे तरीके, सबसे इजी वाले मेथड से मैं करवा रहा हूँ। और सर आईसीएआई क्या किया वो भी वही किया। तो सबसे पहले मैं क्या कर रहा हूँ, expected price year 2, year 3, year 4।
ठीक, फर्स्ट ईयर का six thousand into point five, छः हज़ार प्लस पाँच हज़ार into point five, six thousand plus five thousand five, ग्यारह, ग्यारह by two, six thousand five hundred, ग्यारह by two, five thousand five hundred. Third year का बता दो। <clears throat> फिफ्टी फाइव हंड्रेड निशिता, ये तो फर्स्ट ईयर का हो गया। चलो सेकेंड ईयर का कोशिश करें। Same for all three. Ajay ने निकाल लिया। अजय का कहना है सर इसका भी फिफ्टी फाइव हंड्रेड ही आ रहा है और इसका भी फिफ्टी फाइव हंड्रेड ही। अमित का भी कहना है सर तीनों साल का फिफ्टी फाइव हंड्रेड ही आ रहा है। कैश फ्लो भी निकाल लिया। Fifty five hundred minus four thousand six hundred to one thousand, नौ लाख पर एनम। डन। बाकी सब बच्चे भी निकाल ले तो फिर मैं आगे चलूँगा, मैं वेट करूँगा उनका। एक बार जब यहाँ तक पहुँच जाओगे ना नौ लाख तक, तब मुझे एक बार मैसेज कर दीजिए।
वैजंती हो गया है, देवेंद्र, लक्ष्य सबका हो गया है, Shubhanshu, Vinay, okay okay okay, final हो गया। अब यार 9 लाख, अब ध्यान से समझने वाली बात है, अब कॉन्सेप्ट है। ये है जीरो पीरियड, ये फर्स्ट ईयर, ये है सेकेंड ईयर, ये थर्ड ईयर और ये है फोर्थ ईयर। प्रेजेंट वैल्यू वाला कॉन्सेप्ट सबको आता है और बहुत ढंग से आता है, मुझे मालूम। सर यहाँ पैसा लग रहा है 10 लाख और यहाँ आ रहा है 9 लाख और यहाँ आ रहा है 9 लाख और यहाँ भी आ रहा है 9 लाख। हाँ, डिस्काउंटिंग का खेल है। मैं सीधे यहाँ तक नहीं पहुँचना चाहता, मैं यहाँ तक पहुँचना चाहता हूँ, मैं यहाँ तक पहुँचना चाहता हूँ, ठीक है। मैं सीधा इसको जीरो पीरियड में नहीं पहुंचाना चाहता। सर क्यों नहीं करना चाहता? कर सकते पर अभी मुझे नहीं करना है। मैं बस डिसीजन ट्री के हिसाब से चलूं तो मैं यहाँ तक रुकना चाहता हूं, यहाँ तक। तो अब क्वेश्चन ये है, अगर वैसे तो डिवाइड वाला तरीका है, मुझे यहां से यहां पहुंचना है तो इसको तो डिवाइड करना पड़ेगा, मैं फैक्टर से नहीं जा रहा हूं, मुझे डिवाइड करना पड़ेगा 1.10 पावर 1 से कि पावर 2 से। मैं फिर से बोल रहा हूं, मुझे यहां से फर्स्ट ईयर में जाना है तो जो डिवाइड करेंगे 1.10 पावर 1 होना चाहिए। अगर मैं इसको पावर 2 कर देता हूं तो मैं सीधा जीरो पीरियड में पहुंच जाऊंगा, ठीक है। ठीक है सर, आप यहां तक जाना चाहते हैं। ऐसे 9 लाख 1.10 पावर क्या हो जाएगा 2। हाँ जी विनय, सभी का आंसर सही है। और ऐसे इसको करूंगा तो यहां जाएगा 1.10 पावर 3। एग्री? तो सर अब क्या सर, ऐसे नोट कर लीजिए। अब आपको जैसे नोट करना आप कर सकते हो, बस मैंने आपको बताया कि मैं किस पीरियड का कैश फ्लो निकाल रहा हूं, ठीक है सर। तो अब निकल रहा है हमारा Present value of cash inflow at the end of year one, year one. Factor से भी कर सकते हो, दस लाख में दस लाख पे पहुँच रहा हूँ, अभी पहुँच रहा हूँ मैं, धीरे से धीरे धीरे काम कर रहा हूँ। मैं दस लाख को पॉइंट नाइन जीरो नाइन से मल्टीप्लाई करूँगा ही नहीं, मैं एनपीवी निकाल के उसको पॉइंट नाइन जीरो नाइन से मल्टीप्लाई कर दूँगा। सर दस लाख को करना है तो वो भी कर सकते हो, मैं वो वाला भी मेथड आपको समझा दूँगा, आप टेंशन मत, पक्का वो मैं, आप सर सीधा दस लाख को सीधा इसको अगर हम यहाँ ले जाए तो क्या दिक्कत है, कोई दिक्कत नहीं, तो भी आंसर आ जाएगा। तो सर नौ lakh divided by one point one zero equal to equal to equal to zero, नौ lakh divide one point one zero. तो सर ये आ गया rupees two two three eight one six seven minus PVCO दस लाख यही लग रहा है, दस लाख, तो ये आ गए हैं एन। चलिए calculator one two three eight seven, it means ये जो वैल्यू निकली वो यहाँ की निकली one two three eight one six seven. Mansi, Isha सबका सही है, one two three eight one six seven, ठीक है, ठीक है सर। अब सुनो मैं क्या कह रहा हूँ, ये वाला नहीं है सर, ये वाला है। अब सुनना बच्चे, सुनना सुनना, सुनना ध्यान से। अब मैं आपसे ये कह रहा हूँ, अभी एनपीवी नहीं निकला है, हमें डिसीजन एक साल बाद जाकर नहीं देना है, हमें डिसीजन तो आज ही देना है। तो सर अब हमारा जो एनपीवी आया, अगर देखा जाए तो एनपीवी यहाँ का आ गया या जीरो यहाँ का आ गया, यहाँ का। अब ये इस लाइन को मैं हटा रहा हूँ, यहाँ का एनपीवी आ गया one two three eight one six seven, ठीक है। और यहाँ का एनपीवी, यहाँ का एनपीवी तो जीरो ही आएगा, है ना यार। मतलब मैं यहाँ खड़ा होके सोच रहा हूँ कि यार एनपीवी ये भी आ सकता है, एनपीवी ये भी आ सकता है, तो एक्सपेक्टेड एनपीवी निकल सकता है कि फर्स्ट ईयर के एंड का, यस। और जो एक्सपेक्टेड एनपीवी निकलेगा उसको अभी पॉइंट नाइन जीरो नाइन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। हाँ सर, सर फिर से बोलो, फिर से मैं कह रहा हूँ, और भी दूसरे तरीके बहुत सारे मेथड है, अभी हमारे पास टाइम नहीं है, आ, हमारे पास मंडे का और टाइम है, अभी बहुत काम करना बाकी है। यस, ये एनपीवी भी आ सकता है, जीरो एनपीवी भी आ सकता है, क्योंकि यार 4500 हुआ तो हम हाथ खड़े कर देंगे, हमको तो कुछ करना नहीं है, मतलब यार कुछ ना तो जाएगा ना तो आएगा। जीरो भी आ सकता है, ये भी आ सकता है। इस बात की प्रोबेबिलिटी है पॉइंट फाइव, इस बात की प्रोबेबिलिटी पॉइंट, तो ये जो निकलेगा वो निकलेगा एक्सपेक्टेड एनपीवी, और जो निकलेगा उसको मल्टीप्लाई करेंगे हम किससे, पॉइंट नाइन जीरो नाइन से, तो आंसर आ जाएगा। सर समझाओगे ना? हाँ, आज नहीं तो कल समझा दूँगा, उसका कोई दिक्कत नहीं। तो अब मैं क्या कर रहा हूं, अब मैं कर रहा हूं एक्सपेक्टेड एनपीवी या एनपीवी निकालूं अब सीधा, अब निकल रहा है एक्चुअल में NPV, NPV at zero period one two three eight one six seven two point five plus zero in two point five divided by one point one. Answer है five six two seven four seven, five six two seven four seven, one two three eight, one two three eight one six seven two point five divided by one point one zero, five six two eight zero three आ रहा है मेरा। अच्छा, आपने फैक्टर से किया होगा, ठीक है।
आपने फैक्टर से मल्टीप्लाई किया होगा शिवांगी, बाकी ठीक है five six two eight zero three. हे भगवान, five six two eight, NPV positive है, अगर हम डिले करते तो हमें डिले कर देना चाहिए। मजा आ गया सर। शुभेंदु, वैजंती, सबका सही है। एक होमवर्क है आपके लिए। अब होमवर्क ऐसा नहीं कि मैं कोई क्वेश्चन होमवर्क देने वाला हूँ, मैं कुछ पूछने वाला हूँ। हाँ, इसको रिवाइज करना पड़ेगा। क्वेश्चन ही ऐसा, और ऐसा नहीं है कि आज की बात है, एक जमाने पहले क्वेश्चन था तो भी बच्चे इसको, मैंने कहा ना दो क्वेश्चन इतने डेंजर है, मैंने उठा कर लाया हूँ वो दो क्वेश्चन। सर इसका कोई और मेथड है क्या? हाँ, वो, वो मेथड आप ही को देने वाला हूँ होमवर्क। मैं वही तो कह रहा हूँ कि मैं आपको कुछ होमवर्क देने वाला हूँ। दिमाग चलाना पड़ेगा यार, खुद से सोचोगे आएगा, आएगा हंड्रेड परसेंट। अब मेरा क्वेश्चन सुनना, मैं क्या बोल रहा हूँ, मेरा क्वेश्चन मैं कहता हूँ यार, अब सुनना, अगर ये सेकेंड ईयर का है, हाँ मैं कहता हूँ मैं नहीं चाहना, मैं यहाँ रुकना ही नहीं चाहता सर, इसको छोड़ो ना यार, इसकी बात मत करो। मैं कहता हूँ अगर यहाँ लगता है दस लाख ठीक है, लग जाए दस लाख ठीक, मुझे एनपीवी चाहिए। और एनपीवी ऐसा नहीं है कि इस जीरो को कंसीडर नहीं कर सकते, इसको भी, इस प्रोबेबिलिटी को भी कंसीडर करना पड़ेगा। मेरा बस सिंपल सा क्वेश्चन है, इन प्रोबेबिलिटी को भी आपको कंसीडर करना है। कुछ ऐसा करना मेरा, अब मैं क्या बोल रहा हूं, क्योंकि यार ये दो सेकेंड ईयर का कैश फ्लो है, मैं सीधा यहीं पहुंचना चाहता हूं, सीधा यहीं पहुंचना था चाहता हूं, और यहां एनपीवी निकालना चाहता हूं, और क्या करे कि एनपीवी वापस उतना ही आ जाए जो मैं निकाल रहा हूं। It means मैं कह रहा हूं आप कोई भी टेक्निक लगाओ, आपको जो लगाना है लगाओ, मुझे आंसर जो एनपीवी का चाहिए वो यही वाला चाहिए। क्या कह रहा हूं समझ रहे हो ना? अभी हम पहले यहां पहुंचे और यहां से यहां पहुंचे। मैं कहता हूं डायरेक्ट पुल करो जीरो पीरियड में, यस, और एनपीवी इतना ही आ जाए, और इसको भी सीधा जीरो पीरियड में ले लो। क्या ऐसा कुछ हो सकता है? हाँ सर, आज नहीं बताना है, टाइम है आपके पास, संडे का दिन है, आराम से सोचिए और उसके बाद बताइए। पॉइंट नंबर टू अभी मैंने छोड़ दिया है क्योंकि उसमें बहुत कुछ है सीखना। रियल ऑप्शन एक्चुअल में डेरिवेटिव में एक टॉपिक का इंट्रोड्यूस हुआ रियल ऑप्शन, तो वो रियल ऑप्शन का थोड़ा बहुत नॉलेज अभी हम ले ले तो वो ज़्यादा अच्छा है। तो क्लास ओवर कर रहे हैं आज का, बस इतना ही होमवर्क है, जुगाड़ लगा के एनपीवी लाना है। और thank you so much, Sunday है, एंजॉय करो, मंडे को मिलते हैं हम लोग। Thank you, bye bye, good night.